प्रेमी ने विवाहिता प्रेमी का की मांग में पती के सामने सिंदूर भढ़कर अपना बिछड़ा हुआ प्यार वापस पा लिया जी हाँ ये कोई फिल्मी किस्सा नहीं है बलकि हकीकत है और ये वाकिया हुआ है बिहार की छपड़ा जीले में जहां एक पती ने बीवी को इक्ष को सच्चा मानकर अपनी आँखों के सामने प्रेमी से पतिनी की मांग में सिंदूर भढ़वाया और भी गीली आँखों से उसे प्रेमी के साथ विदा कर दिया बीते रविवार राग में छपड़ा में हुई अजीबो गड़ी में खिस्ते के चर्चे पूरे शेहर में हो रहे हैं दरसल पती को गच्चा देकर उसकी पत्नी ने अपने प्रेमी के साथ रविवार को राद घर से फडार हो गई लोके लाज में भैसे फड़त पती ने फडार पत्नी की तलाश शुरू की और कुछ दिर बाद उसे प्रेमी के साथ पकड़ लिया पत्नी और आशिक ने पत्नी को सच्चे प्रेम का वास्ता देते हुए अपने प्रेम को भी उसी कैटोगरी का बताया जिसके बाद इमुशनल होकर पती ने प्रेमी के साथ अपने पत्नी की शादी करा दी जानकारी के मताबिक यह भैटना मुड़ा थाना छेतर के मिर्जापुर गों के बताई जा रही है कभी उसे पता लगा कि आरती शादी से पहले मुकामा थाना छेतर के बुरहांपूर के रहने वाला अभिराज से प्यार करती थी पते विश्वजीत ने उसे वाके को सुना लेकिन अनसुना कर दिया लेकिर बीतेर अभीवार रात में आर्ती का प्रेमी अभीराज उसके ससुराल मिर्जापूर पहुच गिया कतित तोड़ पर आर्ती और अभीराज के बीच बोबाई पर बात हुई और फिर रात के लबा 11 बजे आर्ती पती विश्वजीर के घर से छोड़ कर प्रेमी अभीराज के स्थाथ भाग निकली थोड़े ही समय विश्वजीर समेथ उसके पूरे पड़िवार को पता चल गिया कि आने वाली नई बहु घर से 9-11 हो गई है लोग इलाज से भैसे विश्वजीर के पड़िवार ने आर्ती की तलाश रूकी और कुछी दिर में आर्ती अपने प्रेमी अभीराज के साथ पकर ली गई इसके बाद पूरे मिर्जापुड गौव में हंगामा हो गिया इसके पहले ही गौव वाली कुछ कहते पती विश्वजीर ने कहा कि आर्ती अपने प्रेमी अभीराज से सच्चा प्यार करती है इसलिए अगर वो दोनों तयार है तो उनकी शादी करा दी जाए उससे कोई आपत्ती नहीं है इसके बाद ने केवल विश्वजीर बलके पूरा मिरजा पुडगौ के सामने आर्ती के प्रेमी अभी जीत ने उसकी मान भड़ी और विश्वजीर के विधा होकर मुकामा अस्तित बढ़ाप पूर के लिए निकल गए आर्थे और अभिराज को मिलाने के लिए विश्वजीत ने इस तरह का सहाईक फैसला लिया उसे पूरा छपड़ा में चर्चा का विशा है और लोग इस घट्टा की तुलना फिल्म में हम दिल दे चुके सनम से कर रहे हैं जिसमें इसी तरह की प्रेम कहानी है एक बारूल एक बारूल